आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को Acorn के बारे में बताऊंगा, जो कि मेरे सिंपल टर्म्स में है Docker Compose on steroids. Acorn की सहायता से आप लोग अपनी मनपसंद ऐप्स को अपने मनपसंद इंफ्रास्ट्रक्चर्स पर डिप्लॉय कर सकते हो, फिर चाहे आपकी एप्लीकेशन मल्टीपल डॉकर कॉन्फ़िगरेशन का इस्तेमाल करती हो, चाहे वो एक कॉम्प्लेक्स एप्लीकेशन हो जो कि पांच छह डिपेंडेंसीज पर डिपेंड करती हो, Acorn गॉट यू कवर्ड आपको बहुत आसानी से कंटेनराइज्ड एप्लीकेशन को डिप्लॉय करने के लिए आपके फेवरेट प्लेटफॉर्म पर फैसिलिटीज देता है। क्या है Acorn, क्यों इसको बनाया गया है, आप क्यों इस्तेमाल करना चाहोगे, आपके वर्कफ्लो में कहाँ फिट होगा, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, let's get started. So guys, इस वीडियो को मैं स्टार्ट करना चाहता हूं by asking a very simple question, जो कि है, जो कि आप सभी को पूछना चाहिए अपने आप से कि Acorn क्या होता है। तो बेसिकली क्या है कि अगर आप लोगों को डॉकर नहीं पता क्या होता है तो मैं आपको बताता हूँ। पहले क्या होता था कि जैसे मान लो आपको कभी भी, पहले क्या अभी भी होता है कि आपको कोई भी एक पर्टिकुलर ऐप को इंस्टॉल करना है अपने पीसी में, ठीक है, और आपने उसको पीसी में अपने इंस्टॉल करने की सारी तैयारियां कर ली और कुछ ना कुछ जद्दोजहद करके आपने उसको अपने एक सर्वर में या पीसी में उसको इंस्टॉल मार लिया, ठीक है। एक बार आपने इंस्टॉल कर लिया, उसके बाद क्या होगा कि आप लोग कहोगे कि चलो यार इस पे इंस्टॉल हो गया, अब चला लो, सर्विस को अप कर दो, सारे के सारे जो डेवलपर्स हैं जो भी उसको यूज़ कर रहे हैं वो यूज़ करना शुरू कर देंगे उसको। अब टाइम आता है उस ऐप को रीयूज़ करने का या फिर किसी दूसरी मशीन में डिप्लॉय करने का। तो डॉकर ने इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया। डॉकर ने कहा कि देखो भाई, हम क्या करेंगे, एक डॉकर फाइल बनाएंगे और उस डॉकर फाइल के अंदर सारी की सारी चीज़ें होंगी। तो अगर मैं गूगल पे लिखूं डॉकर फाइल, तो डॉकर बेसिकली यही चीज़ करता है। अगर मैं सिर्फ डॉकर लिखूं तो डॉकर बेसिकली क्या होता है, डॉकर कंटेनराइज्ड एप्लीकेशंस बनाने में यूज़ होता है। एक प्लेटफॉर्म होता है जो कि क्या करता है कि आप लोगों को वर्चुअलाइजेशन करके सॉफ्टवेयर डिलीवर करता है कंटेनर्स में। क्या मतलब हुआ इस बात का? इस, इसका ये मतलब हुआ कि आप लोग अगर एक पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर की बात करते हैं तो मे बी आप उस सॉफ्टवेयर को बनाना चाह रहे हो मान लो लिनक्स में, आपने डिप्लॉय किया लिनक्स में और आप यूज़ कर रहे हो विंडोज़ की एप्लीकेशन। तो आप क्या कर सकते हो, एक मैं एग्जैक्टली वर्चुअल मशीन नहीं बोलना चाहूँगा, एक कंटेनर जो कि वर्चुअल मशीन का आप समझ लो बहुत ही मिनिमल वर्जन है, उसके अंदर आप लोग डिप्लॉय कर सकते हो। चलो आपने कर लिया डिप्लॉय, तो आप क्या करोगे, सबसे पहले डॉकर को इंस्टॉल करोगे, चाहे आप मैक में हो, चाहे आप लिनक्स में हो, चाहे आप विंडोज़ में हो, सबसे पहले डॉकर को इंस्टॉल करोगे। और डॉकर को इंस्टॉल करने के बाद आप क्या करोगे कि डॉकर में डॉकर फाइल का इस्तेमाल करके अपने पीस ऑफ सॉफ्टवेयर को डिप्लॉय करोगे, ठीक है। यहाँ तक सब कुछ समझ में आ गया। अब इसमें क्या होता है कि आपको एक मशीन की ज़रूरत है, आपको एक अच्छी मशीन की ज़रूरत है, क्योंकि आप एक अच्छी मशीन में ही डॉकर को इंस्टॉल कर पाओगे, क्योंकि फिर वो डॉकर के अंदर जो ऐप चलने वाली है वो भी तो रिसोर्सेज लेगी। तो ये एक प्रॉब्लम थी कि अगर आपके पास मल्टीपल एप्लीकेशंस हैं, मान लो मेरे पास एक एप्लीकेशन है जो कि सर्वर है एनजिनएक्स लेटस से, मेरी एक फ्लास्क ऐप है, एनजिनएक्स यूज़ हो रहा है as a reverse proxy, Flask app in turn use कर रहा है मारिया डीबी को, अब यार इतनी सारी चीज़ों को किस तरह से मिलाया जाए, ये अपने आप में एक प्रॉब्लम थी जिसको सॉल्व किया Acorn ने। तो यही चीज़ मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि Acorn का इस्तेमाल किस तरह से किया जाता है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। अब Acorn क्या है, एक बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन, what is Acorn? तो अगर मैं इसके होम पेज पर जाऊं तो यहाँ पर डिफाइन किया जाता है कि ये एक ऐप प्लेटफॉर्म है जो कि आसान बनाता है बिल्ड करना, शेयर करना और रन करना कंटेनराइज एप्लीकेशंस को, ठीक है। Acorn provides a comprehensive way to describe your application and dependencies in a single file called Acorn file. जिस तरह से डॉकर फाइल में हम ये लिखते हैं कि एक ऐप किस तरह से बनेगी, Acorn file में हम क्या करते हैं, मल्टीपल सेट ऑफ ऐप्स किस तरह से बनेंगी with a lot of configuration, with a platform to run that in the cloud, ठीक है। अब इतना कुछ मैंने बोल दिया यहाँ पर, मैं इसका यूएसपी आप लोगों को बताता हूँ क्या है। यूएसपी ये है कि Acorn सैंडबॉक्सेस के अंदर आप लोग दो घंटे के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट अपनी ऐप को चला सकते हो। चार जी बी रैम आपको मिलेगी, दस जी बी स्टोरेज स्पेस मिलेगी, यानी कि आप उस सैंडबॉक्स के अंदर अपनी ऐप को अच्छी तरह से टेस्ट कर सकते हो। उस सैंडबॉक्स में एस एस एल भी होगा और आप लोग बहुत आराम से उसको अपनी ऐप को टेस्ट कर सकते हो। यानी कि आपको डॉकर अपनी मशीन में इंस्टॉल करके और फिर अपनी मशीन की रिसोर्सेज लगवाने की ज़रूरत नहीं है। ये Acorn है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखो, इस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले हम Acorn पे साइन अप करेंगे और साइन अप करने के बाद हम जो है आगे बढ़ेंगे। लेकिन हम क्या करेंगे ना, थोड़ा सा इंटेलिजेंटली इस्तेमाल करेंगे Acorn को। हम लोग यूज़ करेंगे Acorn सी एल आई का, ताकि हम Acorn को बहुत अच्छी तरीके से यूज़ कर पाएँ, ठीक है। वैसे आप लोग Acorn को डायरेक्टली भी यूज़ कर सकते हो और चीज़ें स्पिन अप कर सकते हो, बट आज मैं आप लोगों को डिप्लॉय करके दिखाऊंगा एक पाइथन ऐप यूजिंग Acorn, जिससे कि आप लोगों को समझ में आएगा कि Acorn क्या है और क्यों आप लोग इसको यूज़ करना चाहोगे, ठीक है। तो सबसे पहले इंस्टॉल करेंगे Acorn सी एल आई को। Again Acorn C L I Windows में रहते हुए Acorn को यूज़ करना हमारे लिए आसान बनाता है, ठीक है। Acorn सी एल आई के अंदर एज सच हम कोई ऐप वैप रन नहीं करेंगे, just to let you know. ऐसा नहीं है कि डॉकर की तरह जिस तरह डॉकर इंस्टॉल करके डॉकर पे रन होता है, Acorn सी एल आई सिर्फ हम Acorn को कंट्रोल करने के लिए चलाते हैं। अगर आपने ए डब्ल्यू एस वगैरह यूज़ किया तो आपको पता होगा A W S C L I क्या होता है, बस बिल्कुल उसी तरह है, ठीक है। तो ये करने के बाद मैं क्या करूँगा कि सबसे पहले मैं बाइनरी को डाउनलोड करूँगा, विंडोज़ की बाइनरी को, ठीक है। तो मैं यहाँ पर मैनुअल इंस्टॉल मारूंगा विंडोज़ में और मैं यहाँ पर आ जाऊँगा गिटहब डॉट कॉम पर और मैं यहाँ पर डाउनलोड करूँगा Acorn को, और यहाँ पर मैं विंडोज़ के लिए इसको डाउनलोड करूँगा ए एम डी सिक्सटी फोर। तो इस पर क्लिक करते हैं और ये डाउनलोड हो जाएगी। और मैं यहाँ पर इसको न्यू डाउनलोड्स नाम के फोल्डर में जो है तो रखूँगा और मैं इस फोल्डर को जैसे ये डाउनलोड हो जाएगा मैं इसको शो इन फोल्डर करूँगा, ठीक है। अब यहाँ पर मैं इसको जो है एक्सट्रैक्ट कर लूँगा, एक्सट्रैक्ट ऑल पर क्लिक करके एक्सट्रैक्ट, और ये देखो एक्सट्रैक्ट हो गया। तो ये Acorn डॉट ई एक्स ई जो है इसको मैं पाथ पे डाल दूंगा। वैसे आइडियली मैं क्या करूँगा कि जो फोल्डर मेरा आया है ना इसको मैं रीनेम करूँगा और मैं इसका नाम Acorn रख दूंगा, या फिर मैं एक काम करता हूँ कि सेम ही रहने देता हूँ फोल्डर को, इसको यहाँ से कट करूँगा फोल्डर को, मैं जाऊँगा अपने ओ एस की सी में प्रोग्राम फाइल्स में और यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा इसको, ठीक है। और इसको पेस्ट करने के बाद क्या करूँगा, ये जो मेरा फोल्डर आया ना इसको मैं पाथ में ऐड कर दूंगा। तो मैं अगर यहाँ पर पाथ लिखूंगा एनवायरनमेंट वेरिएबल में और मैं इन्वायरमेंट वेरिएबल्स पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर मैं पाथ में आकर इसको न्यू पे क्लिक करके अगर यहाँ पर अपना एक पाथ वेरिएबल डाल दूँगा तो अब मैं नया टर्मिनल जैसे ही खोलूँगा तो मैं Acorn को यूज़ कर सकता हूँ। तो मैं अगर यहाँ पर टर्मिनल एडमिन करूँ और मैं यहाँ पर लिखूँ Acorn, यहाँ पर ये मुझसे बोल रहा है कि भाई साहब परमिशन दो, ठीक है। तो जैसे मैं Acorn लिखूंगा आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैं Acorn के CLI को इस्तेमाल कर सकता हूँ। तो सबसे पहला काम जो मैं करने वाला हूँ वो है मैं Acorn में लॉगिन करूँगा, ठीक है। तो Acorn में लॉगिन करने के लिए आप लोग क्या करेंगे, सिंपली Acorn लॉगिन लिखेंगे। लेकिन मैं अभी यहाँ पर क्या करूँगा कि गेटिंग स्टार्टेड पर क्लिक करूँगा, जहाँ पर एक सैम्पल एप्लीकेशन को Acorn पर डिप्लॉय करके दिखाया हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले Acorn लॉगिन वाला कमांड जो है वो मैं चलाऊंगा, जिससे कि मैं लॉगिन हो जाऊँ। तो मैं लिखूंगा Acorn लॉगिन एंटर, और ये मुझे यहाँ पर एक नई टैब में Acorn डॉट आई ओ का ऑथेंटिकेशन वाला पेज खोल देगा, जिसमें कि मुझे ऑथराइज करना होगा Acorn को। तो ये कह रहा है वेटिंग फॉर CLI, मतलब मैं लॉगिन हो गया हूँ, log in to Acorn dot I O as मेरा गिटहब आईडी यहाँ पर आ गया और मैंने जो है लॉगिन कर लिया Acorn पे, ठीक है। तो एक बार आपने लॉगिन कर लिया, अब आप क्या करें कि एक Python ऐप बनाएं, ठीक है। तो ये बेसिकली ये कह रहे हैं कि एक माई टू डू नाम से एक टेम्पलेट्स वाला फोल्डर बना लो एक, और फिर माई टू डू में चले जाओ, और फिर इसके बाद एक ऐप डॉट पी वाई बना लो, requirements dot T X T बना लो, डॉकर फाइल बना लो, Acorn फाइल बना लो, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर आऊँ, मैं अपने इस कोड प्ले ग्राउंड वाले फोल्डर में आऊँ और मैं यहाँ पर लिखूँ Acorn, और मैं ये चीज़ ना आपको मैनुअली करके दिखाना चाहता हूँ, ठीक है। और मैं यहाँ पर ओपन इन टर्मिनल अगर करूँ, या फिर मैं इसको वी एस कोड में खोलूँगा सीधा। अब क्या होता है ना कि मे बी ये कमांड आपके ओ एस पे ना चलें, ठीक है, ये जो कमांड्स यहाँ पर दिए हुए हैं। तो अगर आप इन कमांड्स को कॉपी करते हो और यहाँ टर्मिनल में चलाते हो, मैं इनको यहाँ टर्मिनल में चलाता हूँ और यहाँ पर ये कह रहा है भाई साहब क्या पेस्ट करना चाहते हो, हाँ भाई पेस्ट करना चाहता हूँ। तो देखो एक माई टू डू के नाम से बना और टच जो है ये काम करता नहीं है यहाँ पर, तो हमें ये सारी फाइल्स मैनुअली बनानी पड़ेंगी। तो मैं एक काम करूँगा, अभी जो माई टू डू नाम से फोल्डर बनाना है इसको मैं करूँगा डिलीट, ठीक है। क्योंकि अगर आप लिनक्स में या मैक में तो, तो ये ज़रूर चल जाएगा, विंडोज़ में देखो दिक्कत दे रहा है। तो आप मैनुअली बना लो एक app dot P Y file, ठीक है। अगर आपने फ्लास्क यूज़ नहीं किया है तो मैं आपको बता दूं कि टेम्पलेट्स नाम का फोल्डर बनाया जाता है फ्लास्क ऐप को रन करने के लिए, और एक ऐप डॉट पी वाई नाम का बनाया जाता है। फिर इसके बाद मैं यहाँ पर एक डॉकर फाइल बनाऊंगा, ठीक है। ये एक डॉकर फाइल मैंने बना ली। फिर इसके बाद मैं एक Acorn फाइल बनाऊंगा, ठीक है। तो डॉकर फाइल बना ली, Acorn फाइल बना ली। अब देखते हैं और क्या क्या हमें बनाना था। टेम्पलेट्स फोल्डर के अंदर एक template dot H T M L बनाना है, डॉकर फाइल हमने बना ली, Acorn फाइल बना ली, requirements dot T X T नहीं बनाई, ऐप डॉट पी वाई बना ली। तो एक requirements dot T x T बनाऊंगा। तो मैंने यहाँ पर requirements dot T x T भी बना ली है। और अब मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर आऊँगा और एक template dot H T M L भी बना लूँगा। तो ये सारी फाइल्स अगर मैं बना लूँ ना तो मेरे लिए काफ़ी ईजी हो जाएंगी चीज़ें। तो मैं आप वी एस कोड में दोबारा से आऊँगा और इस टेम्पलेट्स फोल्डर के अंदर एक template dot H T M L बना लूँगा, ठीक है। तो ये सारी की सारी जो ऐप के कंपोनेंट है इसको मैंने कॉपी किया है यहाँ पर, और मैं डालूंगा इसको मेन डॉट पी वाई में, sorry app dot P Y में, जो कि एक फ्लास्क ऐप है।
फिर इसके बाद मैं नीचे आऊँगा, यहाँ पर मैं टेम्पलेट जो है इसको मैं यहाँ पर कॉपी करूँगा जो मेरा ये है। फिर रिक्वायरमेंट डॉट टी एक्स टी में ये तीन चीज़ें हम इंस्टॉल करेंगे, फ्लास्क इंस्टॉल करेंगे और हम फ्लास्क सीक्वल अल्केमी और पाई माई सीक्वल इंस्टॉल करेंगे। अगर आप लोगों को नहीं पता ये सब क्या है तो मैं बता दूं आपको, ये एक फ्लास्क ऐप को मारिया डीबी से कनेक्ट करने के लिए बनाया गया है। फिर डॉकर फाइल बेसिकली क्या करेगी, ये बताएगी कि कहाँ से स्टार्ट करना है, बेस इमेज कौन सी यूज़ करनी है, आपकी वर्किंग डायरेक्टरी क्या होनी चाहिए, क्या चीज़ कॉपी करनी है कहाँ पर और किस तरह से कौन सा कमांड रन करके बेसिकली बनाना है आप लोगों को एक इन्वायरमेंट। तो ये क्या करेगा, एक कंटेनर के अंदर ये फ्लास्क को सेटअप कर देगा, ठीक है। अब बारी आती है Acorn फाइल की, जो कि आप लोगों को ये बताएगी कि कौन-कौन सी एक्सटर्नल सर्विसेज आप लोग यूज़ करना चाहोगे। क्योंकि देखो, अगर आप लोग डॉकर यूज़ कर रहे हो तो आप लोगों को या तो एक ही कंटेनर के अंदर सब कुछ इंस्टॉल करना पड़ेगा, विच इज़ नॉट आइडियल, या फिर आप लोगों को अलग-अलग कंटेनर्स बनाकर किसी ना किसी तरह से उनको इंटरलिंक करना पड़ेगा। Acorn फाइल क्या करती है, Acorn फाइल इसी काम को आप लोगों के लिए आसान बनाती है कि भाई हम एक सर्विस यूज़ कर रहे हैं जो कि हम लोगों को D B host, D B port, D B name, user name और पासवर्ड दे देगी, ठीक है। और इस फाइल के अंदर ये सारी इंफॉर्मेशन है कि किस तरह से इंटरलिंक करना है अलग-अलग डॉकर इमेजेस को। इनफैक्ट हमें एक दूसरी डॉकर इमेज बनाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी क्योंकि हमने इस सर्विस को इस्तेमाल कर लिया। तो ये इस सर्विस को, जो कि डेटाबेस सर्विस है, उसको यूज़ कर लेगी और हमारी ये जो डॉकर फाइल है ये एक कंटेनर स्पिन करने में हम लोगों को मदद करेगी, ठीक है। तो ये हमारी Acorn फाइल बन चुकी है। अब मैं क्या करूँगा कि अपनी एप्लीकेशन को डिप्लॉय करूंगा। अब आप देखना इसकी, इसको डिप्लॉय करना कितना आसान है। I just want to make sure कि मैंने सारी चीज़ें सही करी हैं। लॉग इन किया, ये सारी फाइल्स बनाई, आई होप मैंने कोई फाइल मिस नहीं करी है, and yes we are good to go. तो मैं ये कमांड रन करूंगा जो कि क्या कह रहा है कि आप क्या करें, Acorn run minus n my to do और डॉट, ठीक है। इस तरह से क्या होगा कि हमारा जो मैं काम और करूंगा कि यहाँ पर जाकर इसको Acorn ट्यूटोरियल ना करके मैं इसको वी एस कोड को बंद करता हूँ अभी के लिए और इसका नाम माई टू डू कर लूँगा, ठीक है, माई डैश टू डू, ठीक है। और मैं इसको खोलूँगा और मैं इसको दोबारा से खोल लेता हूँ वी एस कोड में, और अब मैं इस कमांड को रन करूँगा और मैं यहाँ पर चला दूंगा, ठीक है। तो बेसिकली मैं क्या कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि भाई ये जो Acorn फाइल है इससे मुझे मेरी ऐप को बनाकर दो। ये कमांड मैंने रन कर दिया, सिर्फ एक कमांड। और यही ब्यूटी है Acorn की कि आप लोग सिर्फ एक कमांड रन करके अपनी पूरी एप्लीकेशन को चला सकते हो। और यहाँ पर देखो आप लोग कि मुझे एक मैसेज मिल गया, waiting for builder to start. अब क्या ये एक सैंडबॉक्स एनवायरनमेंट में मेरी ऐप को रेडी करेगा और रेडी करने के बाद मुझे एक यूआरएल देगा और उस यूआरएल से मैं अपनी ऐप को एक्सेस कर सकता हूँ for two hours. Isn't it great? एक सैंडबॉक्स मुझे मिल जाएगा, उसमें मैं अपनी ऐप को टेस्ट कर सकता हूँ। लेट्स वेट. और यहाँ पर आप देखो ये क्या क्या कर रहा है, आप लोग को बता भी रहा है कि भाई मैं कॉपी कर रहा हूँ फाइल्स को, अब ये कर रहा हूँ, और ज़्यादा कुछ मैंने नहीं किया, ज़्यादा कुछ भी मुझे रॉकेट साइंस लगाने की ज़रूरत नहीं है। मुझे चाहिए था मारिया डीबी, मैंने बोल दिया कौन फाइल को कि भाई साहब मुझे एक सर्विस चाहिए जो कि एक डेटाबेस सर्विस है और मुझे मारिया डीबी पे कनेक्ट करना है, ठीक है।
Let's wait for this to finish and I will be back. अभी यहाँ पर लिख कर आ रहा है waiting for service to be ready, तो मेरी सर्विस अभी रेडी नहीं है तो मुझे वेट करना पड़ेगा। और एक बार मेरी सर्विस रेडी हो जाएगी ये मुझे बता देगा। एंड फाइनली मुझे एक लिंक मिलेगा जो कि मुझे चलाना होगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आप लोग को दिखाता हूँ, इस तरह से ये स्टेटस दिखाएगा, हेल्दी वन, अपडेट वन, ओके। और ये जो मेरा एंड पॉइंट होगा एप्लीकेशन का, यहाँ पर मेरी एप्लीकेशन चल जाएगी। और इसके बाद जब आप मल्टीपल Acorn फाइल्स चला रहे हैं तो आप Acorn पी एस कमांड का यूज़ करके देख सकते हैं, ठीक है। और मैं भी बस इसको वेट कर रहा हूँ। और यहाँ पर देखो ये कह रहा है भाई आपका Acorn चल रहा है, आपका Acorn बिल्कुल रेडी है। ये क्लाउड पर एक सैंडबॉक्स बन गया है, वहाँ पर मैं अपनी ऐप को देख सकता हूँ। तो यहाँ पर देखो जैसे मैं कंट्रोल क्लिक करूँगा और इसको ओपन करूँगा, आप देखो मेरी टू डू ऐप चल गई है। मैं एक टू डू लिखता हूँ, हे I am Harry लिख देता हूँ एक टू डू, या फिर अच्छा सा लिख देता हूँ यार, गो बाय अ बुक, ठीक है, ऐड गो बाय अ बुक आ गया, ये डेटाबेस में चला गया। अब मान लो मैं कुछ और लिखता हूँ, हे बाय सम बिस्किट्स, ठीक है, एंटर मारा, गो बाय सम बिस्किट्स लिखा, हे बाय सम बिस्किट्स लिखा, यहाँ पर आ गया। मैं ऐप को रीलोड करूँगा और ये टू डू ऐप जो है बहुत बढ़िया चल रही है। मैं इसको यहाँ पर टिक कर सकता हूँ, ये मेरी डन हो गई। मैं रीलोड करूँगा तो ये डेटाबेस में एंट्री मार्क हो चुकी है कि भाई ये टू डू आपने कर लिया है, ठीक है। फिर यहाँ पर अगर मैं इस टू डू को उड़ाना चाहता हूँ, उड़ा भी सकता हूँ। तो ये Acorn का फ़ायदा है। एक फ्लास्क ऐप को देखा मैंने कितनी तेज़ एक सैंड बॉक्स में डिप्लॉय कर दिया। मैं चाहता हूँ कि आप सभी लोग Acorn पर साइन अप करो और अपना अपना एक Acorn बनाओ और Acorn फाइल को समझने की कोशिश करो। अब Acorn फाइल का फ़ायदा मैंने आप लोगों को बता दिया और एक ब्रीफ ओवरव्यू आप लोगों को दे दिया। अब आप लोग क्या करो कि Acorn की डॉक्यूमेंटेशन में जाओ और कॉम्प्लेक्स ऐप्स को किस तरह से बनाना है ये देखो। Acorn के गिटहब पर आप लोगों को मिल जाएंगी कुछ ऐप्स और कुछ रेडी Acorn फाइल्स जो कि यहाँ पर एग्जाम्पल्स में आप लोगों को मिलेंगी, जिसकी सहायता से आप लोग Python applications, Flask applications, Django applications, कुछ भी कॉम्प्लेक्स एप्लीकेशंस जो कि अलग-अलग सर्विसेज को यूज़ करती हैं, उनको एक सैंडबॉक्स एनवायरनमेंट में रन कर सकते हो, जस्ट लाइक हम लोग डॉकर के अंदर अपनी एप्लीकेशंस को रन करते हैं। सो आई होप कि आप लोगों को Acorn का ये ओवरव्यू अच्छा लगा होगा और आप लोगों को समझ में आया होगा कि किस तरह से आप लोग अपनी एक Python ऐप को प्रोडक्शन पर ले जा सकते हैं यूजिंग Acorn। अ, तो Acorn का जो डॉक है और जो लिंक्स हैं इंपॉर्टेंट वो सब डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को मिल जाएंगे। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.